दोस्तों आज के टाइम पे अगर हमें कोई भी मोबाइल फ़ोन परचेज करना होता है, कोई भी लैपटॉप परचेज करना होता है, इवन हमारे पास पैसे नहीं होते हैं, फिर भी हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन होते हैं। जैसे कि आप Bajaj Finserv का इंस्टा EMI Card के थ्रू आप ले सकते हैं प्रोडक्ट को। साथ ही दोस्तों आजकल सैमसंग फाइनेंस भी करते हैं, जिसके माध्यम से आप मोबाइल फ़ोन परचेज कर सकते हैं। और रिसेंटली दोस्तों टीवीएस क्रेडिट कार्ड ने भी अपना क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया, जिसके माध्यम से आप प्रोडक्ट को परचेज कर सकते हैं। और ऐसे ना जाने बहुत सारे ऐसे क्रेडिट कार्ड भी हैं जहां से आप प्रोडक्ट को खरीद सकते हैं, बाद में पैसे को आप चुका सकते हैं। लेकिन दोस्तों इनमें से बहुत ज़्यादा जो पॉपुलर है आज के डेट में Bajaj Finserv EMI card. यहाँ दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कार्ड इतना ज़्यादा पॉपुलर है स्टार्टिंग टाइम से ही और अभी भी इतना ज़्यादा पॉपुलर है कि लोग आज बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं इस कार्ड को बनवाने के पीछे, ताकि वो नो कॉस्ट ईएमआई के माध्यम से प्रोडक्ट को परचेज कर सकें। तो दोस्तों आज का ये जो टॉपिक है आपने थंबनेल में देख लिया होगा कि आज हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास भी Bajaj Finserv का इंस्टा EMI Card है और आप जाते हैं किसी भी शॉप में ऑफलाइन प्रोडक्ट को परचेज करने, तो क्या-क्या प्रॉब्लम आपके सामने होने वाला है और क्या आपको प्रोडक्ट परचेज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, और अगर आप प्रोडक्ट को खरीदते भी हैं तो कौन-कौन सी वो बातें हैं जो कि आपको ध्यान में रखना बेशक इंपॉर्टेंट है। इसी टॉपिक के बारे में हम कंप्लीट बात करेंगे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, शेयर करिएगा दोस्तों के साथ जो अभी करंट टाइम में नया फ़ोन परचेज करना चाहते हैं या नया लैपटॉप परचेज करना चाहते हैं। हाल ही में दोस्तों यहाँ पे बिग बिलियन डे का सेल भी आने वाला है, तो इस वीडियो को दबा के शेयर करिएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। वीडियो में हम कंप्लीट बात करेंगे कि अगर आप Bajaj Finserv के इंस्टा EMI Card का यूज़ करते हैं Offline Shopping करने के टाइम में, तो कौन-कौन सी वो बातें हैं जो कि कंपनी आपको नहीं बताती है, ना ही कोई यूट्यूबर आपको बताता है, वो आपके लिए जाना बेशक इंपॉर्टेंट है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो को आपने लाइक नहीं किया है तो एक लाइक जरूर शेयर कर दीजिएगा, और चैनल पे आप नए हैं तो मेक श्योर नीचे आपको रेड कलर का बटन दिखेगा, उस पर क्लिक करके भाई के चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात दोस्तों, यहाँ पे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं आपको कुछ इस प्रकार का हुडी देखने को मिलता है। अगर आप शहर में रहते हैं, आप गांव में रहते हैं, तो आजकल सारे जगहों पे ये हुडी आपको देखने को मिलता है, जहां पे दोस्तों Bajaj Finserv कंपनी जो है वो प्रचार करती है। साफ-साफ अक्षरों में वहां पे नो कॉस्ट ईएमआई में प्रोडक्ट को आप खरीद सकते हैं ये लिखा हुआ होता है। साथ ही साथ वहां पे आपको लिखा हुआ होता है जीरो प्रोसेसिंग फी भी लिखा हुआ होता है। साथ ही साथ आपको वहां पे एक और चीज बोल्ड अक्षरों में लिखा होता है जीरो परसेंट इंटरेस्ट। जी हाँ दोस्तों, ये जो तीन बातें हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए जानना है कि अगर आप दुकान में जाते हो कोई भी प्रोडक्ट को खरीदने, तो क्या कंपनी जो हुडी में आपको लिखा हुआ देखने को मिलता है आपको प्रोसेसिंग चार्ज नहीं देखने को मिलेगा, ना ही आपसे इंटरेस्ट कंपनी लेती है, और नो कॉस्ट ईएमआई में आप प्रोडक्ट को खरीद सकते हैं। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं इस हुडी का काला सच, और कंपनी के बारे में भी जानेंगे कि कंपनी आखिर आपसे ये सारी बातें क्यों छुपाती है।
तो देखिए दोस्तों, आज के टाइम पे अगर आप Bajaj Finserv का EMI Card बनवाते हैं और आप जाते हैं दुकान में ऑफलाइन प्रोडक्ट को खरीदना, फर्स्ट टाइम आप प्रोडक्ट को खरीदते हैं तो उस समय आपको कोई भी मोबाइल फ़ोन आपको पसंद आता है और आप दुकानदार को बोलोगे कि मेरे को ये मोबाइल Bajaj Finserv के EMI Card का यूज़ करके खरीदना है। तो स्टार्टिंग में आप इंटरनेट पे सर्च करो या किसी भी यूट्यूबर का वीडियो देखो या कंपनी के बारे में सुनो, तो कंपनी आपको ये सारी बातें नहीं बताती है जो अभी मैं आपको बताने वाला हूं। ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहला दोस्तों, जो भी मोबाइल फोन आप परचेज करोगे उस मोबाइल फोन में दोस्तों आपको प्रोसेसिंग चार्ज प्लस जीएसटी देना होगा, जो कि वहां पे मोबाइल फोन का जितना अमाउंट होगा उसके हिसाब से आपको प्रोसेसिंग चार्ज प्लस जीएसटी देखने को मिलेगा। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे जो Bajaj Finserv की कंपनी है या उसके एजेंट है आपको ये नहीं बताती है, दुकानदार भी आपको ये नहीं बताते हैं, जो भी मोबाइल फ़ोन आप परचेज करोगे उसका इंश्योरेंस भी वो लोग करवाते हैं। और आज के डेट में पंद्रह बीस हज़ार का मोबाइल हर कोई खरीदता है, तो मान के चलो मोटा मोटी बारह सौ से पंद्रह सौ आपका जो है वो इंश्योरेंस में ही लग जाएगा। तो दो चीज़ हमने बात की, प्रोसेसिंग फ़ी प्लस जीएसटी भी आपको देना होगा, इंश्योरेंस भी कंपनी करके देती है जो कि आपको नहीं बताया जाता है। ये कंपनी का एक बहुत कड़वा सच है। साथ साथ दोस्तों आपको जीरो परसेंट इंटरेस्ट में कंपनी मोबाइल फ़ोन कभी नहीं देती है। अगर फर्स्ट टाइम आप ऑफलाइन प्रोडक्ट को परचेज करते हो, सबसे पहले वो बोल देती है कि हाँ आपको जीरो परसेंट में हम यहाँ पे इंटरेस्ट चार्ज नहीं करेंगे, लेकिन जैसे ही आप प्रोडक्ट को खरीद लेते हो तो कंपनी आपसे इंटरेस्ट भी चार्ज करती है। तो यहाँ पे इस वीडियो के माध्यम से मैं यही बात आपको बताना चाहता हूँ कि ऐसा नहीं है कि अगर आप Bajaj Finserv के EMI Card का यूज करते हो, आपके पास है, तो आप आंख बंद करके आप Offline Shopping कर लो। नहीं दोस्तों, ऐसा आपको नहीं करना है। आप सारे चीज़ों को एनालाइज कर लीजिए, क्योंकि आज मार्केट में बहुत सारे मेथड है, बहुत सारे सिस्टम है जहां पे दोस्तों आप प्रोडक्ट को खरीद सकते हैं। तो आप, आपको यहाँ पे एक चीज़ डिमेरिट क्या मिलेगा कि आप अगर नहीं भी इंश्योरेंस लेना चाहोगे, आप कंपनी को बोलोगे कि हमको इंश्योरेंस नहीं चाहिए, दुकानदार को बोलोगे, उनके एजेंट को बोलोगे, फिर भी वो लोग आपको इंश्योरेंस करवा के देंगे फ़ोन में। वो उनका कमाने का एक जरिया होता है। साथ ही साथ आपको प्रोसेसिंग और प्लस जीएसटी आपको एक्स्ट्रा देना होगा, इंटरेस्ट भी आपसे लिया जाता है। सो आई होप दोस्तों इस वीडियो को अगर आपने कंप्लीट वॉच किया होगा तो आपका जो बहुत बड़ा डाउट है, बहुत सारे लोग क्वेश्चन पूछते हैं, क्योंकि Bajaj Finserv के ऊपर मैं अक्सर वीडियो बनाता हूं, उसमें बहुत सारे लोगों का डाउट है कि अगर हम Offline Shopping करना जाएं तो आपके साथ क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकता है। एक और चीज़ दोस्तों, अगर आप स्टार्टिंग में शुरुआत में Bajaj Finserv के इंस्टा EMI Card को बनवाते हो तो कंपनी का टर्म एंड कंडीशन है कि पहला आप कोई भी परचेजिंग करेंगे तो आपको ऑफलाइन ही करना होगा। तो यहाँ पे भी उनका एक कमाई करने का जरिया है, जब तक आप ऑफलाइन प्रोडक्ट को खरीदोगे नहीं तब तक वो लोग आपसे प्रोसेसिंग चार्ज प्लस जीएसटी और इंश्योरेंस और आपका जो इंटरेस्ट का चार्ज है वो लोग आपसे कैसे लेंगे और वो लोग पैसा कैसे कमाएंगे, तो इसीलिए उनका ये भी टर्म एंड कंडीशन होता है। तो आई होप अगर आपने इस वीडियो को कंप्लीट देखा होगा तो आप ये जान पाएंगे कि अगर आप ऑफलाइन जाएंगे Bajaj Finserv के EMI Card का यूज़ करके कोई भी प्रोडक्ट को खरीदना तो क्या-क्या आपके साथ प्रॉब्लम होगा, क्या कंपनी आपको नहीं बताती है, क्या आपको यूट्यूबर नहीं बताती है। आई होप इस वीडियो में आपको सारा जानकारी मिल गया होगा। फिर भी दोस्तों अगर आपका कोई भी सवाल है, कोई भी जवाब है, तो नीचे आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके सारे सवालों का जवाब जरूर दूंगा। मिलते हैं इस प्रकार के कुछ नए और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।